वेल्बंग तू माइ यूट्यूब चैनल आज हमारा राणी सुट्रेक का सेकंड दे है और अभी सुबा के साथ बजे है और अभी हम सो क्यूट है और हम चाय बना रहे है है और हम कुछ तिरबाद अपना करें अगे का ट्राक करेंगे अव करिंगे यहां जबने के बार अवह डर्यक चाई पना योक। आधे कले राणी शाए चैनल बना लिए चाहे वेदर कंडिसी नाज थोड़ी ठीक है दूप निकल रही है और थोड़ा क्लावड़ी समी है पता नहीं बारिश होगी की नहीं होगी I hope कि ना हो तो आज जेट मिने की वीज थारीख है तो काफी लोग देवस्थानों पर सनान करने के लिए जाते है तो आज यहां पर भी काफी लोग आए है और रानी सुई लेक में सनान करने के लिए जा रहे है तो यहां से हरेपुर करेदे दिख रहा है और निच्चे को कुल्लू बैली दिख रहे है यहां से जग सुक तक का यह दिख रहा है तो इस पूरे ट्रेक में आपको एक ही जगा पर पत्थर मिलेंगे वही यह यह दिया यहां पर आपको काफी मांड में पत्थर मिलेंगे और इधर दो कहीं भी आपको इतने सारे पत्थर नहीं मिलेंगे तो इस पत्थर ओली एजय को बोलते हैं पांडु पत्थर यहां पे पांडु गराट मिना रहे थे और यहां पर माना जाता है कि यहां पर मैक्समिम जो गराट के जज़ चक्के होते हैं वह तीन ही डूण्याय है और किस्मत बालों को ही दिखते हैं आई होब कि मुझे भी दिखे और कुछिश करेंगे डूनने की यह गास्ता चननने के थोड़ा मुस्किल है क्योंकि यह काफी बड़े बड़े बत्तर है और बत्तर के पिस में काफी गया फै कि मुझे काफी नीचे को खाई-खाई सी है यह साइड सब्सक्रावली हो गया और नीचे को दूप है और यहां पर भी आगे पिर से बैसे बत्तरवाला रास्ता है और हमारे साथी उपर ही पहुंच चुके है पत्तरवाला रास्ता है कवर कर लिया है इस साइड मौसम तो रहा ठीक है और आगे कुछ आज वारी शुरे क्योंकि काहले बाद लचा चुके है यह लोग उपर तक पहुंच चुके है हमें भी उपर पहुंचना है यहां पर मुझे बस लिखी यह मिट्टे के कारण तो रिकाल दियो चुकी है तो मुझे मिल गया है यहां पर रवार्ड यहां पर लोकल वाइसा में से रवार्ड केते हैं मुझे इसको पताना नहीं आ रहा है कि इसको इंदे में क्या करेंगे यह चोटे घर की तरह होता है अब बारिश पुरिश पड़ते तो जो गद्धी दोग है वह यहां पर बैठते हैं ताकि वह बिगे न और खाना बगए बनाने के लिए भी ठीक रहता है बारिश में यहां पर पाफी जगह मिलेंगे आपको यह खुद बनाए गए होते हैं और कई जगह पर यह नेचरली बने होते हैं पत्त से तो यहां से दिख रहे है हमता बेली तो यहां पर हमें तोड़ी जादा सिवर दिखी हाँ क्यार अगी को लगता है शायद जाए आने वाला है यहीं पर इस एक प्रोप्रक को इस साइड का वियू काफी अच्छा है तो यहां पर बारिश हो रही है पर बारिश के जगाप यहां पर ओले पढ़ रहे है क्योंकि यहां पर टैमपरेचर काफी डाउन है तो बारिश की बुंदह हूं ओले की रूपमें गिल रही है मैं lijep कुछ ज्यादा बहिए अगो विइंडिक चुक्त करते हैं हमारी सांस थोड़िए फुल सार्टव्स या जाती है क्योंकि एइंजितने आइटम मुशलते है तो च debating कमियो हम चुछ ऀाती है सांस फुल जाता है हार तकावर सी फिल होती है यहां आगे तो काफी होले गिरे हुए और बिल्लकुल वाइट हो चुका है आगे क्योंकि हम काफी हाइट में है तो यहां पर टेम्परेचर भी काफी टाउन है आगे पूरा वाइट हो चुका है पहाड़ों में वैदर कंडिक्शन कब चेंज हो जाए पता नहीं होता है इसलिए अपने पूरी शेप्टी के साथ आना चाहिए और पूरे सुमान के साथ आना चाहिए कभी बाइश पर सकती है और कभी बाफ की सकती है और इस टाइम लेकिए ठेक्दम ही ओले परने स्टार्ट हो चुके है और हर जगर हो लोग के जादर बिच चुकी है कुछ इदर में से मुस्म साफ हो जाए क्योंकि अब जो काले बादल से बहर चुके है बस थोड़े से ही उपर रहे चुके और आगे कम होले पड़ रहे है बस इस साइट काफी होले पड़ रहे है कुछ ऐसा नजार आ चुका इस टाइम को तो यहां से दिख रहा है रांगडी मेनाली और यहां से दिख रहा है रोतांग दर शायद आपको क्लिए दिखाए दे रोतांग का रूड तो फाइनली हम पहुंच चुके है रानिस्वी लेक यह है रानिस्वी लेक यह जिल पुरी वर्फ से जमी हुए जील के पर काफी मोटी वर्फ की चादर चाहिए अब दूप चल चुकी है और यहां पर हैं फुजा करने के लिए यह जील है यह शांडल ले रिशी की जील है काफी लोग स्नान कर रहे हैं तो मुझे में इतने के बैस्ते नहीं कि मैं ऐसे बफ वाले पानी में नहा हूं मौसम साफ हो चुका है जो सामने जो यह पाड़ दिख रहा है यहां पर है स्गोजिल काफी लोग यहां कट लाकर करते हैं और जो सामने जो यह परवत है इसे कहते है बोगी परवत और यहां से आगे को आठ दिन का ट्रैक है तो यहां से आगे का जो ट्रैक है वो चंबा का ट्रैक है और यहां से आठ दिन लगेगी चंबा जाने के लिए और रास्ता भी यहां से काफी ठीक है शेंडल ते रिशी चिलीन के यहां पे शाइब सुनान और यक्की के लिए आते हैं यह जील है शेंडल ते रिशी जील है काले बातल चाह रहे हैं लगता है कुछी देर में बारिश होने वाली है कुछी देर में बारिश बने वाली है तो हम लोग जा रहे हैं बापिस यहां पे काफी मोटी चादर है बाफ की और चलने के लिए ठीक है और कई चगह पे बाफ काफी नारम है तो पाउं बाफ पर अंदर जा रहे हैं हुआ है पाद्टर के वास तो हम ग्राट का पतर डूरने के लए है एक हमें जाते हो मिला था तो एक हमें एक हमें रिखाता हूं आपको कि इस पर करकाड ग्राट का बत्र है देखिए ऐसा होता है ग्राट का बत्र तो मैं यहां पर दोह मिल चुक है पर इसमें चाहिद दूसे साइट चेह दोगी पर यहां फेसमें चेहिद नहीं एक यहां पर वह बुरी तो किस तक चुक है तो हम अब अपने केम चारें करें तो हम कुछ दे बहुचने वाले हैं वह दिख रहे हैं केम्प हम बहुंच चुके हैं और रशे करेंगे फिर खाना बनाएंगे बैटरी बहुत कम रह चुकी है तो पावर में कम बैटरी रह चुकी है तो अभी चार्ज करेंगे और आपको आज का व्लोग पुसंद आया होगा आज का व्लोग पुसंद आया होगा तो आपको प्यासे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्स्क्राब करने ना बुलें थेंक्यू बज्साइ़ प्यां यह यह उधत्क पारकें तो